नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम। कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज अपन बात करेंगे Current Affairs का टॉपिक लेकर आए हूँ आपके सामने। जैसे राजस्थान Current Affairs का मान लो या इंडिया Current Affairs का, दोनों में ये प्रश्न इम्पोर्टेंट प्रश्न है जो बन रहा है। राजस्थान की जो कंपटीशन एग्जाम है उनमें तो है ही है, इसके अलावा एसएससी बैंक की एग्ज़ाम है उसमें भी प्रश्न पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना बनती है। क्या है कि प्यारे बच्चों, राजस्थान की जो नमक की गुफाएँ हैं उनके अंदर केंद्र सरकार की तैयारी है कि वहाँ पर जो भंडारण किया जाए तेल का, तेल का भंडारण कहा जाता है और सही भी है कि नमक है जो तेल को अवशोषित नहीं करता है और राजस्थान के अंदर नमक बहुतायत मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए राजस्थान का सिलेक्शन है जो केंद्र सरकार ने किया है कि राजस्थान के अंदर ही तेल भंडारण की तैयारी हम करेंगे, तेल का भंडारण करेंगे। क्योंकि कहा जाता है कि जिस देश के पास तेल का भंडारण अधिक मात्रा में है कि आपात स्थिति के अंदर जिस देश के अंदर तेल है तो वो सबसे बेस्ट कंडीशन में रहता है। तो तेल का भंडारण हर देश अपने अपने हिसाब से ज़रूर रखता है। तो केंद्र सरकार द्वारा भी ये तैयारी कर दी है कि आपात स्थिति में अपने पास तेल का भंडारण है जो काफ़ी मात्रा में रहना चाहिए। देखा जाए तो वर्तमान में अगर अपन बात करें तो भारत सरकार के पास है जो आपात स्थिति से निपटने के लिए कितने दिन का तेल स्टॉक है, वो सारी की सारी जानकारी मैं आपको यहाँ पर इस क्लास के माध्यम से बताने वाला हूँ प्यारे बच्चों। तो Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी सबसे पहले और समय पर मिल सके। इसके अलावा अगर आपको डेली Current Affairs की जानकारी लेनी है, डेली Current Affairs के लिए Infusion Notes का इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल आप फॉलो कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी, डेली जानकारी है जो समय पर और सबसे पहले मिल सके प्यारे बच्चों। और Current Affairs की बात करें तो कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें पाँच से दस परसेंट है जो Current Affairs से रिलेटेड ज़रूर पूछे जाते हैं, चाहे पिछले छः महीने का ले लो या कई कई एग्ज़ाम में तो पिछले बारह महीने तक का Current Affairs है जो कि उठा लिया जाता है। तो छः महीने का Current Affairs तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। पढ़ने का सोर्स मैंने आपको बता दिया है, न्यूज़पेपर आप पढ़ते हो तो वो भी सही है। इसके अलावा Infusion Notes के इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको डेली Current Affairs की जानकारी है वो मिल जाएगी प्यारे बच्चों। चलिए शुरू करते हैं आज का जो अपना टॉपिक है उसके ऊपर अपन चर्चा करते हैं कि केंद्र सरकार ने तैयारी कर ली है कि राजस्थान के अंदर जो तेल की गुफाएं, जो नमक की गुफाएं हैं उनमें तेल का भंडारण करने की तैयारी केंद्र सरकार के द्वारा कर ली गई है। अब अपन जानेंगे यहाँ पर डिटेल में जानकारी।
सरकारी स्वामित्व वाली engineering consultancy firm engineering India limited. Engineering India limited क्या है? सरकारी स्वामित्व में की जो है और राजस्थान में साल्ट केवर्नर आधारित सामरिक तेल भंडार विकसित करने की योजना बना रही है। तो जो सरकारी स्वामित्व की जो इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी फर्म है उसका नाम क्या है? इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड है। उसने प्लानिंग कर ली है, तैयारी कर ली है, योजना बना ली है कि राजस्थान के अंदर क्या करना है। राजस्थान में साल्ट केवरन आधारित सामरिक तेल भंडार विकसित करने की योजना है, वो इस फर्म के द्वारा कर ली गई है। आगे अपन देखते हैं कि राजस्थान का ही चयन क्यों किया गया। प्रश्न ये बनता है कि राजस्थान ही क्यों, अन्य प्रदेश में भी हो सकता है। इसका भी यहाँ पर जवाब दिया गया है कि राजस्थान का चयन इसलिए किया गया है कि राजस्थान में नमक काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। नमक काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, इससे नमक की गुफाओं में तेल का भंडारण किया जा सकता है, जिससे किसी भी आपातकालीन स्थिति में भारत के पास तेल की कमी नहीं आए। ये बात मैंने भी आपको पहले बताई थी कि हर देश अपने अपनी कैपेसिटी के अनुसार तेल का भंडारण करता है आपात स्थिति से निपटने के लिए। तो भारत सरकार भी ऐसी योजना बना रही है कि अगर कोई आपात स्थिति आती है तो हमारे देश में तेल की कमी नहीं हो। तो इसी उद्देश्य से जो नमक गुफाएं हैं उनमें तेल का भंडारण है वो करने की प्लानिंग है जो केंद्र सरकार द्वारा की जा रही है। नमक की चट्टानों का उपयोग तेल के भंडारण के लिए इसलिए किया जाता है कि इसमें तेल लंबे समय तक सुरक्षित रह सकता है, यानी कि इनका उपयोग इसलिए किया जाता है, नमक की जो गुफाएं हैं उनका उपयोग इसलिए किया जाता है चट्टानों का कि इसके अंदर क्या होता है, तेल लंबे समय तक सुरक्षित रहता है और नमक है जो कि तेल को अवशोषित भी नहीं करता है। ये माना जाता है कि वही देश ताकतवर होता है जिसके पास आपात की स्थिति में भी तेल की कमी नहीं आए, ऐसा मानना है, लोगों का भी मानना है और अन्य सोर्स है उनसे भी अपने को पता चला है कि वही देश ताकतवर होता है जिसके पास आपात की स्थिति में भी तेल की कमी नहीं आए। तो इसलिए भारत सरकार भी एक अच्छी पहल कर रही है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए के अनुसार प्रत्येक देश के पास औसत 90 दिवसीय कच्चे तेल का भंडार हो, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का मानना है कि प्रत्येक देश के पास औसत अगर एवरेज निकाला जाए तो 90 दिन का स्टॉक कच्चे तेल का उनके पास से होना चाहिए, ऐसा इसका मानना है। आगे अपन देखते हैं, देखिएगा भारतीय रिफाइनरी कंपनियों के पास, जो भारतीय रिफाइनरी कंपनियां हैं उनके पास करीब चौंसठ पॉइंट पाँच दिन का जो तेल का भंडार है, कच्चे तेल का, वो मौजूद है। अगर कोई आपात स्थिति आती है तो चौंसठ दिन का तेल ही इन कंपनियों के पास अवेलेबल है। लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है उसका मानना है कि औसत निकाला जाए तो नब्बे दिन का तेल है वो होना चाहिए, लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो चौंसठ पॉइंट पाँच दिनों का ही भंडारण अपने पास है। इसके अलावा I S P R L के पास भी उनचालीस पॉइंट बासठ मिलियन बैरल कच्चा तेल उपलब्ध है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। कुल मिलाकर बात करें तो भारत में चौहत्तर दिनों के लिए स्टॉक मौजूद है। अगर कोई आपात स्थिति आती है तो भारत के अंदर है तेल का स्टॉक कितने दिनों का है? चौहत्तर दिन का, सेवेंटी फोर दिन। उसके बाद में क्या होगा, तेल की स्थिति नहीं रहेगी भारत के पास है। तो इसीलिए इन आपात स्थितियों से निपटने के लिए भारत यानी कि केंद्र सरकार है जो राजस्थान में जो नमक की गुफाएं हैं वहाँ पर तेल का भंडारण करने का विचार कर रही है कि राजस्थान के अंदर नमक बहुत मात्रा में पाया जाता है और नमक है जो कि तेल को अवशोषित नहीं करता है, इसीलिए राजस्थान प्रदेश का सिलेक्शन है वो किया जा रहा है। क्या पद्धति है देखिएगा, साल्ट केवरन पद्धति क्या होती है उसके बारे में यहाँ से आप जान सकते हो। इसमें जो नमक की गुफाएं होती है उनमें से नमक को बाहर निकाल दिया जाता है। नमक की जो गुफा होती है उसमें से नमक को बाहर निकाल दिया जाता है और उसमें तेल को स्टोर कर दिया जाता है, क्योंकि नमक तेल को अवशोषित नहीं करता है, जिससे तेल लंबे समय तक खराब नहीं होता है। ये पद्धति मूल रूप से कहाँ की है? अमेरिका की है। ये पद्धति मूल रूप से अमेरिका ने अपनाई है और भारत में भी इसको लागू कर दिया गया है। तो ये देखिएगा साल्ट केवरन पद्धति क्या है उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर बताया है कि नमक की गुफाएं होती हैं उनमें से नमक को बाहर निकाल दिया जाता है। नमक को बाहर निकाल कर उसमें कच्चा तेल है वो भर दिया जाता है, स्टोर कर दिया जाता है, जिससे नमक तेल को अवशोषित भी नहीं करता है और तेल है जो लंबे समय तक खराब भी नहीं होता है, वहाँ पर सुरक्षित रहता है, लंबे समय तक स्टोर करके उन गुफाओं में रखा जा सकता है। इस पद्धति की बात करें तो मूल रूप से पद्धति कहाँ की है? अमेरिका की पद्धति है। अमेरिका ने सात सौ सत्ताईस मिलियन बैरल के करीब तेल का भंडारण कर रखा है। कितना कर रखा है? सात सौ सत्ताईस बैरल। और अपने यहाँ पर कितना कर रखा था? उनचालीस पॉइंट बासठ ऐसा कुछ कर रखा था। तो इतना अंतर है अमेरिका और भारत की जो कंपनियां हैं उनमें। भारत की तीन मौजूदा रणनीति तेल भंडारण सुविधाएं कर्नाटक के मंगलुरु और पाडूर में, इसके अलावा आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में खुदी हुई चट्टानों की गुफाओं में बनी हुई है। वर्तमान में अब अपन बात करें तो कर्नाटक के मंगलुरु और पांडूर में और आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में खुदी हुई चट्टानों की जो गुफाएं हैं उनमें ये पद्धति है वो शुरू कर रखी है। अब राजस्थान के अंदर भी केंद्र सरकार है जो कि प्लान कर रही है। चलिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, देखिएगा। हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहाँ काली तीर लिफ्ट परियोजना की आधारशिला रखी है? कहाँ पर रखी है प्यारे बच्चों? काली तीर लिफ्ट परियोजना की आधारशिला मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कौन से स्थान पर रखी है? कहाँ पर रखी है प्यारे बच्चों? धौलपुर में। धौलपुर में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इसकी आधारशिला रखी। इसकी जो लागत है छह सौ तैंतालीस करोड़ रुपए होगी, जिसमें 45% केंद्र सरकार का होगा और 55% राज्य सरकार का भी होगा। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था जो मैंने आपके साथ है शेयर किया है। और जो केंद्र सरकार की जो तेल भंडारण की नीति है, जो योजना है, उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दी है, किस हिसाब से केंद्र सरकार है जो तेल का स्टॉक करेगी और राजस्थान का सिलेक्शन क्यों किया, केवरन पद्धति क्या होती है और किसके द्वारा पहले ये अपनाई गई है। तो ये तमाम जानकारी मैंने आपको यहाँ पर बताने की कोशिश की है। अगर फिर भी आपको किसी प्रकार का कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो प्यारे बच्चों। और Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी सबसे पहले और समय पर मिल सके प्यारे बच्चों। धन्यवाद। राम राम।